नमस्कार, टीवी अंग प्रदेश देख रहे हैं आप और मैं हूं मिलिंद गुंजन। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं bhagalpur के विधायक अजीत शर्मा जी। आइए सीधे इनसे जानते हैं कांग्रेस के राहुल गांधी की न्याय यात्रा को लेकर। बहुत स्वागत है अजीत शर्मा जी आपका हमारे चैनल पर। न्याय यात्रा राहुल गांधी के बाद फिर से बिहार होते हुए
पहली बार, पहले तो भारत जोड़ो यात्रा हुआ था, कन्याकुमारी से कश्मीर तक, वो बिहार नहीं आ पाए थे। आप देखेंगे जनता का उत्साह, क्योंकि जनता परेशान है भारतीय जनता पार्टी से जो सरकार चल रही है। इस बार उन्होंने असम से शुरू किया, मणिपुर से शुरू किया और बॉम्बे तक जाएंगे। और अभी बड़ा गौरवान्वित हम महसूस कर रहे हैं कि बिहार आ रहे हैं। बिहार में वो किशनगंज में आ रहे हैं, किशनगंज से फिर वो अररिया जा रहे हैं, अररिया में उनका रात्रि विश्राम है। फिर वहाँ से दूसरे दिन वो निकल के पूर्णिया आते हैं। पूर्णिया में रंगभूमि मैदान में आम सभा होती है, जिसमें हम लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी और आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव जी को भी आमंत्रित किया है। और आप उस दिन आपको बता दें बहुत अपार भीड़ होगी, क्योंकि जनता उत्साह है। मैं पूर्णिया से घूम के आ रहा हूँ, क्या उत्साह है लोगों में आदरणीय राहुल गांधी का। लेकिन आपको बता दें ये सिर्फ यात्रा है, न्याय यात्रा, क्योंकि जनता को न्याय नहीं मिला है। भारतीय जनता पार्टी ने जो जो वादा किया, कहते हैं आप देखे होंगे सब जगह मोदी की गारंटी है। अरे गारंटी तो ये था कि आप दो करोड़ युवकों को प्रत्येक वर्ष रोजगार देना चाहते थे। आपने कहा था कि पंद्रह पंद्रह लाख लाख विदेशों से लाके हर के खाते में देंगे। कहाँ वो गारंटी गई आपकी? आपने आपकी आदरणीय स्मृति ईरानी जी आपका गैस सिलेंडर लेके घूमती थी, चार सौ रुपया जब कीमत था, कहते थे कि बहुत महंगा है, आज ग्यारह सौ है तो कोई बात नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी सिर्फ बोलती है, करती नहीं, और कांग्रेस पार्टी करने में विश्वास रखती है।
जो महागठबंधन की सरकार अभी चल रही है, इसमें सीट शेयरिंग को लेकर के काफी विवाद हो रहा है, आप कैसे देख रहे हैं इन तमाम विवादों को?
पता नहीं आप लोग विवाद कैसे जान रहे हैं, हम तो विवाद के बारे में कुछ नहीं जानते हैं। सब लोग चाहते हैं कि अधिक से अधिक सीट पर लड़ें, लेकिन सबको फ्लेक्सिबल होने की ज़रूरत है। चाहे वो आदरणीय नीतीश कुमार जी जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हों, आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हों, माले हो, सीपीआई हो, कांग्रेस हो, सभी लोगों को फ्लेक्सिबल होना है। और जहां जो जीत सकता है निश्चित तौर पर उसको लड़ना चाहिए वहां। और सब लोग को एक देखिएगा, सब वक्त आएगा सभी लोग कंप्रोमाइज करके सब सीट शेयरिंग करेंगे। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी से देश के युवकों को बचाना है, महंगाई से बचाना है, और जो लोकतंत्र की हत्या हो रही है, हिंदू मुसलमान की राजनीति हो रही है इस राम मंदिर के नाम पर, जबकि राम भगवान तो हम लोग सब लोग रोज पूजा करते हैं। आज से जब से मैं पैदा लिया तब से मेरे मंदिर में राम भगवान सीता मैया है, शंकर भगवान है, माँ काली है, माँ दुर्गा है, सभी लोग हैं। हम लोग सबको प्रणाम करते हैं। इसलिए सब राजनीति नहीं चलेगा। जनता को नौकरी, युवकों को नौकरी चाहिए, महंगाई से रोक चाहिए।
चौबीस का चुनाव नजदीक है, अजीत शर्मा एक मजबूत उम्मीदवार हो सकते हैं bhagalpur लोकसभा से, कैसे देख रहे हैं? क्या लग, लगता नहीं आपको कि आपकी जो पकड़ है जिन तरह के वोटरों पर और जिस तरह से आपने लोगों के बीच पिछले लगातार तीन बार से आप जीत के चौथी बार भी जीत गए, तो अब क्या लग रहा है लोकसभा में उम्मीदवारी आप?
नहीं नहीं नहीं, वो लोकसभा में पहले तो सीट शेयरिंग की बात आपस में सब लोग करेंगे, इंडिया गठबंधन।
और अगर हमारे चाहेंगे कि bhagalpur हमको लड़ना चाहिए तो वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे आदरणीय खड़गे साहब, आदरणीय राहुल गांधी जी, मैडम सोनिया गांधी जी, आदरणीय नीतीश कुमार जी, आदरणीय राहुल साहब, वो चाहेंगे तो निश्चित तौर पर हम लड़ेंगे। लेकिन यह कोई इशू नहीं है कि कौन सीट पर लड़ रहे हैं। इशू है हम लोग गठबंधन में जितने लोग हैं बैठ के आपस में बढ़िया से सीट शेयरिंग करें, वहां लड़ें जो जो लड़ना चाहिए, जहां जीत सकते हैं, और भारतीय जनता पार्टी को परास्त करें।
आपका चेहरा कांग्रेस की अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी को गढ़ में आपने मात दी है। bhagalpur कहा जाता है कि भाजपा का गढ़ रहा है। भागवत आजाद के बाद से अगर देखें बहुत लंबे अरसे तक यहाँ कांग्रेस तरसती रही और आप आके लगातार आपने हैट्रिक लगा दिया। और अब क्या नहीं लगता आपको कि अब यहाँ से तो स्थिति मजबूत आपने की है कांग्रेस की?
हाँ नहीं, निश्चित तौर पर आप जो कह रहे हैं वो सही बात है। उन्नीस सौ चौरासी में अगर आप देखेंगे लोकसभा चुनाव में तो हम लोग 414 सीट पर पूरे देश में कांग्रेस जीती थी, भारतीय जनता पार्टी मात्र दो सीट जीती थी। और आप देखिएगा जब उन्नीस सौ नवासी में अक्टूबर में यहाँ पर हिंदू मुसलमान के बीच द्वेष हुआ, जिसको दंगा के रूप दिया गया, लोग मारे गए उसमें।